यह है एशिया का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट। यह पंजाब के संगरूर में लगाया गया है। केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी इस बायोगैस प्लांट से निकलने वाले गैस टैंकर को हरी झंडी दिखा रहे हैं। दरअसल उत्तर पश्चिम भारत में जाड़े के सीजन की शुरुआत में पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश में जलाई जाने वाली पराली वायु प्रदूषण का बड़ा कारण है। इससे निपटने की कोशिश में यह प्लांट लगाया गया है। इस प्लांट में पराली से कंप्रेस्ड बायोगैस बनाई जाती है, जिसको अलग-अलग तेल कंपनियों को बेचा जाता है। 20 एकड़ में फैला हुआ यह प्लांट पंजाब के तकरीबन 45,000 एकड़ खेत की पराली का निस्तारण करता है। सरकार की योजना है इस तरह के और प्लांट लगाए जाएं जिससे उत्तर पश्चिम भारत में होने वाले वायु प्रदूषण को रोका जा सके।
इस समय हम पंजाब के संगरूर में हैं और यहाँ पर मेरे पीछे जो गट्ठर आप देख रहे हैं ये पुआल के गट्ठर हैं। यहीं पराली किसान जलाते हैं और दिल्ली के लोग परेशान होते हैं, इस पराली से परेशान होते हैं। इसको गांव में पुआल कहते हैं। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि किसान का भी लाइफ स्टाइल बदला है, तरीके बदले हैं, खेती किसानी का तरीका बदल गया है। पहले क्या होता था, गाय होते थे, बैल होते थे, भैंस होती थी, बैल का उपयोग किया जाता था खेती किसानी में। लेकिन अब चीजें बदल चुकी हैं। अब चीजें क्यों बदल चुकी हैं? क्योंकि जो काम करने का तरीका है वही बदल चुका है। पंजाब में जब किसान धान बोते हैं, उसके बाद धान की कटाई करते हैं, उसके बाद बड़ी संख्या में हम कह सकते हैं बड़ी नंबर्स हैं जहां पर खेतों में आग लगा दी जाती है और यहीं पराली धू धू करके जलती है। और उसके बाद दिल्ली एनसीआर के एक बड़े इलाके में हम कह सकते हैं कि सूरज कुम्हला जाता है। इस समय अगर हम देखें तो संगरूर में सूरज अस्त हो रहा है, सूर्यास्त अस्त हो रहा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं सूर्यास्त हो रहा है और कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं सरकार ने तैयारी की है कि प्रदूषण का सूर्यास्त करा देना है, तो प्रदूषण का सूर्यास्त भी होना है तो उसकी तैयारी की गई है। और यहाँ जिस जगह पर हम मौजूद हैं संगरूर में, ये एक खास तरीके का प्लांट है। ये वर्बियो प्राइवेट लिमिटेड का एक प्लांट है जिसमें पराली को कहीं ना कहीं गैस में कन्वर्ट किया जा रहा है, बायोफ्यूल में कन्वर्ट किया जा रहा है, बायोगैस बनाई जा रही है। तो जो पराली आसपास के खेतों से इकट्ठा की जाती है उसको इस प्लांट में लाया जाता है और उसके बाद उसको गैस में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो आपको हम बता दें, जो पराली जलाई जाती है वो भी कहीं ना कहीं हाइड्रोकार्बन है और जो सीएनजी है वो भी हाइड्रोकार्बन है। तो दोनों चीजें तो एक ही हुई।
अब उसको कहीं ना कहीं सही तरीके से इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। किसान ने अपना इस्तेमाल बदल दिया है, लेकिन इंडस्ट्री को सरकार लेकर आई है। और यहाँ पर जो प्लांट आप देख रहे हैं ये ज़बरदस्त है। ज़बरदस्त इसलिए है क्योंकि पराली को कन्वर्ट करने का काम करेगी, क्योंकि पराली हाइड्रोकार्बन है और साथ ही साथ सीएनजी की बात करें तो वो भी हाइड्रोकार्बन है। तो एक चीज़ को दूसरी चीज़ में तब्दील किया जाना है, तो उसके लिए इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। तो यहाँ पर भारत सरकार की पहल पर ये सतत प्रोग्राम के तहत ये इस्टेब्लिशमेंट किया गया है, ये फैक्ट्री डाली गई है। जर्मनी की कंपनी है जिसके सहयोग से यहाँ पर ये काम चल रहा है। यहाँ पर हम आपको दिखा सकते हैं कि किस तरीके से काम चल रहा है। वर्बियो का ये प्लांट है और सिर्फ यहाँ पर बायोफ्यूल नहीं है। अगर बायोफ्यूल के अलावा अगर हम बात करें तो बायोफ्यूल के साथ-साथ यहाँ पर यह भी कहा जा सकता है खाद भी बनाई जा रही है, यानी एक ही प्रोडक्ट से दो-दो चीज़ें बन रही हैं। और मेरे पीछे जो प्लांट आप देख रहे हैं ये अपने आप में खास है, नई तकनीक है और नई तकनीक को दिखाने के लिए यहाँ पर हम आपको लाए हैं। दिल्ली से यहाँ इसलिए लाए हैं क्योंकि आने वाले दिनों में इस तरीके की तमाम फैक्ट्रीज आपको हरियाणा में, पंजाब में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के तमाम इलाकों में दिखेंगी, जहाँ पर बायो वेस्ट को तब्दील किया जाएगा। और यहाँ पर जो खाद बन रही है उसके बारे में भी बताया गया है, उसको समझाया गया है, क्योंकि किसानों को भी समझाना है, क्योंकि ये खाद किस तरीके से इस्तेमाल की जाएगी उसका भी यहाँ पर डिटेलिंग की गई है। तो यहाँ हम आपको बता दें जो खाद बनी है वो भी आप देख सकते हैं, तो खाद बनाने का भी काम होगा। साथ ही साथ यहाँ पर जो प्लांट लगा हुआ है वो आप प्लांट देख सकते हैं, एक बड़ा प्लांट है जिसका यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है। और ये प्लांट, इसकी कैपेसिटी की बात करें तो 22 टन बायोफ्यूल हर दिन बनाएगी, 22 टन। और इसके बाद क्या होगा, इस बायोफ्यूल को कहीं ना कहीं सीएनजी में मिलाया जाएगा, क्योंकि दोनों में बहुत फर्क नहीं है। तो जो भारतीय कंपनियां हैं, पेट्रोलियम कंपनियां हैं, उनको निर्देश हैं। 2018 में जो हम कह सकते हैं कि पूरी पॉलिसी बनाई गई जिसके तहत ये काम हो रहा है। तो यहाँ पंजाब में ये काम शुरू हो गया है। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने इसका उद्घाटन किया और उसके बाद हम कह सकते हैं एक नई चीज शुरू हो चुकी है, नई क्रांति शुरू हो चुकी है, क्योंकि पराली से अगर मुक्ति पानी है तो इस तरीके के प्लांट जगह-जगह पर लगाने पड़ेंगे और पंजाब ने इसकी शुरुआत कर दी है। Siddharth NewsStation, संगरूर।